निम्लिक्त में से कौन सी एक अर्थ व्यवस्ता में उत्पादन का स्वामित व्यक्तिगत होता है तो इसमें पुन्जी वादी जो अर्थ व्यवस्ता होती है उसमें जो मालिक होता है वो व्यक्तिगत होता है तो इसका सही उत्र आएगा पूण जी वाद, पूण जी वाद ए ओप्षन इसका बिलकूल सही है अगला परसन देखिए निमलिख्त में से कौन सा एक परकार का ऊध्योग, अन्ने उध्योगों के लिए कच्चे माल का उत्पादन करता है यानि कि वह कौन सा उद्धोग होता है जो दूसरे उद्धोगों को कच्चा माल देता है तो वह है आधार भूत उद्धोग होता है वह होते हैं जो किसी दूसरे उद्धोग के लिए वस्तुएं बनाते हैं जैसे लो आइस पात उद्धोग है वह एक बहुती बड़ा आधार बूत उद्धोग होता है क्योंकि सबी मशीने लोहे की होती है तो इसका C option बिलकुल सही है आधार बूत उद्धोग अगला परसन देखिए अगला परसन है निमलिक्त में कौन सा लोहे दात उद्धोग है यहने कि वो उद्धोग बताना है जिसमें लोहे का यूज होता है तो करसी ओजार उद्धोग यहने कि D option इसका बिलकुल सही है जो करसी के जो ओजार होते हैं वो लोहे के होते हैं जैसे टराली है, Positive है, Tortigator है, यह सभी लोहे के होते हैं तो low हेद उद्धोग में आएगा, low हेदात उद्धोग में करसी हो जार उद्धोगे, बिल्कुल सही है, D option इसका बिल्कुल सही आएगा, अगला परसन देखिए, निमलिक्त में से आद्हर बुद्धोग कौन सा है, तो आद्हर बुद्धोग मैंने आपको बता रखे है, पह आइसपात उद्धोग एक आधारवत उद्धोग का उद्धोग है अगला परसन देखिए अगला परसन है निमलिक्त में से करसी आधारित उद्धोग कौन सा है यनि कि हमने वो बताना है जो करसी पर डिपेंड है ऐसे उद्धोग बताने है तो चीनी उद्धोग जो है वो कर जिनी उद्धुग के रशी आधारित, मैं आपको अपने तीन बाक पर नहीं भी बता देता हूं। इनी उत्धोग जो है वो करसिया धारित उत्धोग है, C उप्षन इसका बिलकुल सही है, अगला परसन देखिए, निमलिक्त में से कौन सा उत्धोग किया उस्तिती में बोगोलिक कारक नहीं है, यानि कि ये चार उप्षन है, इन में किसी उत्धोग को लगाते हैं, तो इसमे मानवी कारक में आती हैं, जबकि ये तीन उप्षन जो हैं, उच्चावच है, कच्चा माल है, जलवा यू है, ये भोगोलिक कारक होते हैं, इसमें आपको समझा देता हूँ, एक चीज और कि उद्धोगों की अवस्तिती को पर भावित करने वाले दो कारक होते हैं, एक भो परसन भी इंपोर्टेंट बनता है, कि उद्धोगी अवस्तिती को पर भावित करने वाले कारकों का वर्णन करें, तो आपने ध्यान रखना है, ये इंपोर्टेंट परसन है, बड़ा परसन आ सकता है पेपर में, तो इस परसन का उत्र क्याएगा, सरकारी नितियां, सरकार काणिःट गाति है वो कैलिफॉर्णीया में है, ये कैलिफॉर्णीया का है बचो ये USA, सहयुक्त राज अमेरिका में है कैलिफॉर्णीया और वहाँ पर इलेक्टोनिक्स उद्धोग सिलीका पाफी मात्रा में यूज की जाती है और इसलिए उसका सिलीकन गाति नाम रग द सिंकुत राज अमेरिका में अगला परसन देखिए अगला परसन है निमलिक्त में से कौन सा लोहा ऐसक छेतर नहीं है इनमें हमने देखना है कि कौन सा ऐसा छेतर है जहां पर लोहा नहीं मिलता तो इसमें सिलिकन जो गाटी है वहां पर लोहा ऐसक नहीं है वहां पर किस चीज का ऐसक पाए जाता है वहां सिलीका पाई जाती है क्या पाई जाती है बच्चो सिलीकन गाटी में सिलीका का उत्पादन होता है जबकि रूहर अमेरिका की जीलों का और छोटा नागपूर में लोहा ऐसक पाए जाता है तो इसका सही उत्तर क्या आएगा बच्चो सिलीकन मुन सा होता है बच्चो सारजनिक होता है जिसका परवंद राज की सरकार क्या आत्मे हो यह सरकार राज्य की सरकार हो सकती है या केंदर की सरकार हो सकती है जैसे मैं आपको उधान भी दे देता हूँ देखिए H.S.L. इंदुस्तान स्टील लिमिटीड एक सारजनी कुद्धोग है इसको इंडियन आईरन स्टील पनि यह ही विषि वृचल भारत है वी इलेक्टिक लिमिटीड यह एक सारजनी कुद्धोग का उधार्ण है तो इनका रखारखाव कों करता है परवन्ध कों करता है राज की सरकार या के अंदर सरकार ये सरकार ये करती हैं वह उद्धोग सार्जनिक उद्धोग होते हैं अगला परसन देखिए अगला परसन बहुत ही important है इसको note कर लिए बच्चो बहुत ही मैत्रपून परसन है ये देखिए सर्वाधिक लोग ऐसे के बंडार किस देश में हैं दुनिया में सबसे अधिक लोग ऐसे के बंडार किस देश में हैं चीन में हैं ये आपने note कर लेना है c option इसका बिल्कुल सही है अगला परसन देखिए बच्चो अगला परसन है इस परकार का सर्मिक कुटी रूध धोग का भाग नहीं है यानि कि इसमें जो सर्मिक देए है इसमें कौन सा ऐसा है जो कुटी रूध धोग का भाग नहीं है तो दुकंदार जो होता वो सिवा कार ये करता है, तो इसका C option बिल्कुल सही है, दुकंदार कुटी रूध धोग मैं नहीं आता है, ज़ो है वह कुटी रूध धोग में आता है, बेड़ पालक कैसे आते हैं, बेड़ करता है वोन कपड़ी मनाने का काम या भुनता है कुश्य भी तो वह कुटी रुद्ध में आते हैं जब कि डुकंधार है वह कुटी रुद्ध हैं नहीं आता दुकंधार एक सेवा द्याता है अगला परसंद करने हिए अगला पर्संद की एलुमुनियम किस एसक से पराप्त किया जाता है तो जो एलुमुनियम की पराप्ती होती है वो बाक्साइट से होती है बाक्साइट इसका सही उत्र है एलुमुनियम का एसक कौन है बाक्साइट है एक चीज़ और बता देता हूँ दुनिया में सबसे अधिक बाक्साइट के वंडार आस्ट्रेलिया में है और भारत में सबसे ज्यादा बाक्साइट उडिस्था से प्राफ्त होता है उडिस्था में बंडार है बाक्साइट के अगला परसंदेखिए अगला परसन है निमलिक्त में से कौन सा ए दात्वी खनीज है ए दात्वी खनीज कौन सा है तो ए दात्वी खनीज कौन सा है बच्चो इसमें गंधक जो है वो ए दात्वी खनीज है चांदी भी दातू है तामबा भी दातू है सोना भी दातू है तो गंधक है वो कोई भी दा दवीतिक छेत्र की गतिविदी नहीं है यानि कि वी निर्मान दवीतिक छेत्र में आते हैं उद्धोग जो होते हैं वो दवीतिक छेत्र में आते हैं तो इसमें मचली पकड़ना है वो दवीतिक छेत्र में नहीं आता है मचली पकड़ना है यह प्राथमिक गतिविदी में आत हैं तो इसका सी ओप्षन बिल्कुल सही है मचली पकड़ना गतीवी दीजो है वो दवितियक छेत्र में सामिल नहीं है अगला परसंदेखिए अगला परसंद बहुत ही अच्छा परसंद है इसको नोट कर लेना वन आधारित उद्धोग का उधान देजिए देखिए वनों प में लाख पराप्त किया जाता है और कागश उद्धोग जो है वह विवनों से लुग दी पेड़ पोदों से लुग दी बना करके फिर कागश मना जाता है तो इसका डी ओप्षन बिल्कुल सही है उप्युक्त सभी जो है वह वनों पर आधारित हैं अगला परसंद कि लगाता है जो परसंद रहे हैं यह इंपोर्टेंट हैं और लेक्षरार मुकेश राज यूटूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं गया तो इसको सब्सक्राइब कर लिए और शेयर कर दे बच्चों दुमाठा दे शेयर करन का निमलिक्त में से कर्षिया दोग का उधान कौन सा नहीं है चीनी दोग कर्षिया धारितु दोग है वस्तर दोग है कर्षिया धारितु दोग है और इसपात दोग है वो कर्षिया धारितु दोग नहीं है तो नहीं है पूछा कर्षिया धारितु दोग जो है वो कर्षिया धारितु दोग नहीं है क्यो अगला परसन देखिए तो यह परसन पहले भी आ चुका है सिलीकन जो गाटी है वो software उद्धोग के लिए है C option इसका बिल्कुल सही है वहाँ पर सिलीका का कार यह होता है और यह California में है सिलीकन गाटी सियुक्त राजा अमेरिका के California राजय में सिलीकन गाटी है और वो software उद्धोग के लिए electronic सुद्धोग के लिए दुनिया में परसिद है भारत में भी बैंगलोर है उसको भी भारत की silicon gati कहते हैं क्योंकि वहाँ पर भी ज्यादा electronic सुद्धोग software engineer का काम होता है तो इस person का उत्र क्या हैगा इसका उत्र आएगा software silicon gati किस उद्धोग के लिए परसिद है बचो software उद्धोग के लिए परसिद है silicon gati अगला परसन देखिए अब एक सबद में उत्तर वाले परसन आ गए हैं बहुत ही simple सा दान परसन है और ये person important भी है आपको हने यहां से एक नमर जरूर मिलेगा इस lesson में सही जो मने आज करवाए हैं देखो पहला परसन रूहरोद दोगिक परदेश किस देश में है तो रूहरोद दोगिक परदेश बचो जर्मनी में है यह मैंने बता दिया आपको जर्मनी में है राइन नदी के आसपास का ज़ो उद्धोगीक प्रदेस है उसको रुखर उद्धोगीक प्रदेस कहते हैं अगला परसन देखिए सिलिकन गाटी कहां श्तित है सिलिकन गाटी अमेरिका के केलिफोर्निया राज्ये में है कहां पर है अमरिका के कैलिफोर्निया राज्य में सिलिकन गाटी है ये नोट कर लो भाई रहे इसलिकन गाटी कहां है अमरिका में है और अमरिका में किस राज्य में कैलिफोर्निया राज्य में है अगला परसन है किस उद्धोग को आधार बुतुत जो कहते हैं तो लो हाइस पातुद्धोग को आधार बुतुद्धोग कहते हैं क्यों कहते हैं मैंने बता दिया आपको फिर बता देता हूं क्योंकि लो हाज होता है लो हाइस पात दूसरे उद्धोगों के लिए मसीने बनाता है दूसरे उद्धोगों के लिए कलपुर्जे बनाता है यानि कि दूसरे इस पर आधारित होते हैं लो हाइस पात उद्धोग के उपर जिस कान से लो हाइस पात उद्धोग एक आधार वो तुद्धोग है ये इंपोर्टेंट परसन है जीवन में काम आएगा ये परसन आपको कहीं ने कहीं आप कोई बड़ी परिक्षा दोगे करोगे वहाँ पर भी परसन आपको इंपोर्टेंट हैं वहाँ पर भी ये परसन आपको काफिला आप देंगे फायदा देंगे अगला परसन देखिए जापान का कौन सावत दोगिक परदेश गना बसा हुआ है ये वहाँ पर ज्यादा जन सिंख्या है तो जापान का टोकियो जोगिक परदेश गना बसा हुआ परदेश है ये टोकियो जापान की राजधानी भी है ये भी नोट कर लेना रही और वो कहां पर है वो किस दवीपर है टोकियो पता आपको यह जापान के होंसु दवीपर बसा हुआ है ये परसन आ सकता है कि जापान के होंसु दवीपर कौन सा सहर है ये टोकियो सहर है ये और यह जापान की राजदानी है और यह जापान के हुंसुदवी परिस्तित है यह नगरे यह अपने नोट कर लेना अगला है कुटिर या गरेलुद्धोग का कोई एक धान देना है कलाकर्ती करते हैं कोई आर्ट बनाते हैं यानि कि कुटी रुद्धोग वे उद्धोग होते हैं जो कुटिया में घर में एक छोटे से घर में आथों दवारा कोई काम किया रते हैं हम वी निर्मान करते हैं तो वो कुटी रुद्धोग होता है जैसे कला करती है जैसे जुत्ती बनाने का काम है बीडी बनाने का काम है जैसे चटाई बनाने का काम है, वीजना बनाने का काम है, ये सारे क्या हैं, फुटी रूत दोग में आते हैं, अगला परसन देखिए, रसायन आधारित दोग के कोई दोव धान दोग, तो पलास्टिक उत धोग, पैट्रो रसायन उत दोग, पलास्टिक मनाने का काम है, पैट जो उत्धोग और जैसे उन उत्धोग है चमड़ा उत्धोग है उन भी हम managing पराफ्ट करते हैं जैसे भेड़ Jr व्हुन यह जहां गदिजन संख्या है यानि किकि एफरिका माधिप में तो इस खेंए खास यह जहां पर यह जंसक्रा गनि बसी हुह तो नाईजीरिया है बताने है इंए इस यह भी और दोगीक परतेश ये भी जर्मनी में है अगला परसन है रूस के कोई दो धोगिक परदेशों के नाम लिखें तो मास्को धोगिक परदेश है और युराल धोगिक परदेश है अगला है बिर्टैन के कोई दो धोगिक परदेशों के नाम बताएं तो दक्षनी वेल्स धोगिक परदेश है और मि में दोनों ही ब्र नोई दोनों भी पर देश है अगला है यह दातु का यूज नहीं होता कोईला है कोईला लकडी से मिनाते हैं कोईला और प्राकरतिक तोर पर भी कोईला अर्थी के नीचे पाया जाता है तो कोईला और गंदक जो उद्धोग हैं ये दोनों ही ए दातू उद्धोग हैं अगला परसे देखिए दातू उद्धोग के कोई दो धान दीजिए तो दातू उद्धोग यानि कि वे उद्धोग जिन में द तातू दोग है इस परकार आप धान दे सकते हो अगला परसन है वी निर्मान का साब्दी करत क्या है वी निर्मान वी निर्मान का मतलब होता है हस्त यानि कि आथ से या मशीनों से या दोनों से किसी चीज का उत्पादन करना उसका निर्मान करना वी निर्मान कहलाता है आथ स कि कौन से उद्धोग होते हैं, जो सिल्फ उद्धोग होते हैं, उन कुटिर उद्धोगों को सिल्फ उद्धोग कहते हैं, ये कुटिर आच्छे चलाया जाते हैं, इसमें आथों से काम किया जाता है, सिल्फ कारिये किया जाते हैं, आच्छे जैसे जुत्ती बनाने का काम है, चटाई बनाने का काम है बीड़ी बनाने का काम है और कोई छोटा मोटा गलिचे बनाने का काम है और ये अपने फरनीचर का छोटा मोटा काम है ये सबी क्या हैं सिल पुद्धोग में आते हैं आज का ये हमारा जो पाठ था दवित्य किरियाएं ये हमना आज करवा दिया आप इसने अपने गुरूप में बच्चों में शेयर कर दिया गरो